निल बलूनी ने नमांकन भरा है, आज वहाँ पर जनसभा इस वक्त हो रही है, सीम धामी क्या कुछ कहने हैं सुनते हैं। जीव, आजणी बुष्यंत गोतम जी, हमारे पूरु मुख्य मंतरी सांसद हरिद्वार, पूर्ब किंदरी मंतरी आज़ी डोक्टर निशंक जी और सांसद गड़वाल और पूरु मुख्य मंतरी, आजणी तीरत जी, मंच पर आशीन, आजणी धन्सिंग जी, आजणी सुगो और इस बहुत ही अच्यासिक समारों में आज तूरे गड़वार लोग समा से एक कोने से दुसरे कोने तक आये हुए सभी मेरे बड़े बुजुर्ग, सभी उबस्तित, माता हैं, भेन हैं, सभी मेरे नौजवान साथियों, मैं सबसे पहले तो आप सबका इतनी अपार संग्या में आने के लिए, भाई अनिल बलोनी जी को अपना आसिरबाद और समर्तन देने के लिए, मैं देख रहा हूँ, जितनी इस मैदान के अंदर, जितने लोग बैठे हैं, इस से कई हुना लोग, आज इस मैदान के बहार हैं, आस पास के छेत्रों में हैं, मैं आप सबका अपन चुनाओं में कहीं से यह आवाद नहीं आ रही है, कि सरकार किसकी बनने वाली है, सब बोल रहे हैं, मोदी जी की सरकार बनने वाली है, बोल रहे हैं कि दूसरी पार्टी की सरकार बनने वाली है, हाँ ये जरूर बोल रहे हैं, जैसा अभी इस मिर्दी जी, यहां से आप सब से जैकारा लगवा रही थी ना तो सब लोगों से कह रही थी चार सो पार हाँ यह जरूर की चार सो आएंगे की की चार सो दस आएंगे की चार सो पीस पूरे देश के इस बात की चर्चा हो रही है यह पहला हो रहा देश की आजादी के बाद भाईयों वहनों देव भूवी उत्राखंट के लोगों ने हमेशा जब भी हमारे प्रधान मंत्री मोदी जी के नितुत में चुना हुआ जो भी लोग सवा सीखें हैं से जीचेते दोजह का विधान सभा का चुना हुआ आप सब लोगोंने दोजह सब्रह में भारती जंता पर्टी की सरकार बनाई थी 2019 में लोग सब्रागा का चुना हुआ आपके 2014 के मुकाम में 2019 में और जहरों मतों से 507 सद्यां से जिता कर भेजे थे और 2022 में अभी हैं, आप सब के आशिरवाद से हमारे प्रधान मत्री मोधी जी के नेतोतों में, उनके मारणसिद में, हम उत्राखंड के चुनाओं में गए, और आप सब लोगों ने उत्राखंड के अंदर, उत्राखंड इस्ताफना के 24 सालों के इतियास में, पहली बार एक म सेवा करने का उसर प्रदान ग्या। आप सब जानते हैं, इसके साथ साथ केदार नाची का फुनों धिर्मान का काम देजी से चल रहा है, एक समय हो था आप याद करिए, आप जब रिशी केस से यहां पोड़ी के लिए आते थे, सिरी नगर के लिए आते थे, आप बद्री नाच जाते थे, दुदुप्रियाग ज आते थे, चमोरी जाते थे, पूरे कई घंटों अजाते थे, आज आप आसामी से, कुछी घंटों में, आप बद्री नाच से भिसी केस केस पहुंच जाते हैं, भाईयो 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 यह अंतर साब दिखाई देता है, इस प्रकार से आग के लेक्टिवीटी बढ़ी है, किस परकार से आतेजी से काम हुआ है ने वह वाईयों वहनोरे कुछ कuitive बनेजी ऑट कि उसलें हो रही है कि मोदी जी ने जो भी जंता से वहाईदा किया है जो भी जंता से शंटल किया है वह सारे के सारे उन्होंने पूरे किये हैं भाई यो भैनो डबल इंजन की सरकार है उत्राखंड के अंदर इसलिए आज चार धामों का भी गास हो या बदीदात के दाननात का उन्हा निर्मान हो नव निर्मान हो इसी के इस कड़म पर जाक रेल लाइन हो या बहुत सारे काम जो अभी भाई अंदर यहां से किला है वह सारे काम इसले संभू हो पार है कि आज दोनों ही जगपर दोनों सरकारे मिलकर काम कर रही हैं आप सब को पता है उत्राखंड आप देश के अंदर जहां बहुत सारी बात हैं 370 भगवान राम का भव्यमंदिर बनना शिये का कानू पहला राचे है हम सबको गौर्फराप्त हो गया उत्राखंड एक एक कट्डि को एक गौरफ प्राफ्त हो गया कि उत्राखंड जू सी लागू करने वाला राचे बन गया भाई वए को मैं पदाए देना चाहता हूं आप सब को यहां हो भुशनाओं से पहले जो आप से सं कि अगया भाओ